नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rpsc exams YouTube channel पर। दोस्तों, पद्य शिक्षण की शिक्षण विधियां अपन पढ़ रहे थे और जिसमें अपन ने एक विधि जो है वो दंडान्वय विधि पढ़ ली थी। आज अपन खंडान्वय विधि के साथ ही जितनी भी अन्य विधियां हैं, गीत गायन विधि है, चाहे आपकी जो भी विधि है, जितनी भी विधियां हैं आपकी पद्य शिक्षण की, वो सारी आज अपन कंप्लीट कर लेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला दोस्तों, शुरू के शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। खंडान्वय जो विधि है वो क्या है क्या नहीं है देखते हैं, और इसको खंडान्वय विधि को पद्य शिक्षण की श्रेष्ठ विधि बोला गया है। तो ध्यान में रखिएगा, पद्य शिक्षण की श्रेष्ठ विधि अगर पूछ ली जाए तो कौन सी होगी, वो होगी आपकी खंडान्वय विधि। खंडान्वय जो विधि है वो पद्य शिक्षण की श्रेष्ठ विधि मानी जाती है। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या होता है, प्रधान वाक्य श्लोक से खोजा जाता है वाक्य की मुख्य क्रिया द्वारा। ठीक है, प्रधान वाक्य यानी कि मेन वाक्य, मुख्य वाक्य क्या है, यानी कि मुख्य लाइन क्या है श्लोक में, ये इसमें खोजा जाता है। यहाँ प्रश्न व्याकरणात्मक न होकर के श्लोक के विषय पर आधारित होते हैं। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, पहली वाली कोई जरूरी नहीं है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ श्लोक से प्रश्न व्याकरणात्मक प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। यानी कि अपन जानते हैं दंडान्वय विधि में क्या पूछा गया था, कर्म कौन है, क्रिया कौन है, कर्ता कौन है, यानी कि व्याकरणात्मक प्रश्न थे। लेकिन दंड खंडान्वय विधि में आपके व्याकरणात्मक प्रश्न नहीं होंगे, बल्कि श्लोक से संबंधित ही। जैसे कल एक श्लोक लिया था, उष्ट्राणाम विवाहेशु गीतम गायंती गर्दभा, ये था। ठीक है, यानी कि ऊंट के विवाह में गी, गधा गीत गाता है। तो खंडा दंडान्वय विधि में पूछा था कर्ता कौन है, तो गधा है, क्योंकि गीत कौन गा रहा है, गधा गा रहा है। क्रिया क्या है, गाना, गायंती। ठीक है, तो ये व्याकरणात्मक प्रश्न थे। लेकिन खंडान्वय जो विधि है इसमें इस प्रकार के प्रश्न नहीं होंगे, बल्कि क्या होंगे, जैसे ऐसा प्रश्न होगा, गीत कौन गा रहा है, तो गधा गा रहा है। किसके विवाह में, ऊंट के विवाह में, यानी कि श्लोक से संबंधित ही प्रश्न, सामान्य प्रश्न इसमें होते हैं। लिखा भी है यहाँ प्रश्न व्याकरणात्मक न होकर के श्लोक के विषय पर आधारित होते हैं। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। प्रश्न संस्कृत भाषा में ही होते हैं, प्रश्न जो है वो संस्कृत भाषा में ही होंगे। जाहिर सी बात, अपन संस्कृत पढ़ रहे हैं तो संस्कृत भाषा में ही क्वेश्चन होंगे। कह, कम, केन, किम आदि शब्दों से प्रश्न जिसमें छात्रों में जिज्ञासा बनी रहती है। दोस्तों ये प्रश्नवाचक शब्द हैं सारे के सारे, जो कि मैंने आपको करवा दिए हैं वैसे, तो इनके माध्यम से छोटे-छोटे प्रश्न पूछे जाते हैं जिससे कि बच्चों में जिज्ञासा भी होती है। पूछ लिया जाए गीत कौन, ऊंट के विवाह में गीत कौन गाता है, तो बता देंगे बच्चे गधा गाता है। ठीक है, बिल्कुल सीधा सा हो जाता है आंसर और बच्चों में जिज्ञासा भी रहती है। नेक्स्ट है रसानुभूति व सौंदर्यानुभूति प्राप्त होती है। बिल्कुल रस आता है बच्चों को, पढ़ने में मज़ा भी आता है। सौंदर्यानुभूति इस प्रकार से होती है कि एक सौंदर्य जो का भाव बच्चों में आता है कि ऊंट का विवाह हो रहा है, उसमें क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं, वो बच्चा सोचेगा, तो सौंदर्य अनुभूति भी होती है, रसानुभूति भी इसमें होती है।
और मनोवैज्ञानिक विधि है, क्योंकि उनके दिमाग पर प्रभाव जो है ये विधि डालती है, तो मनोवैज्ञानिक विधि जो है वो मानी जाएगी। इस विधि के अन्य नाम है प्रश्नोत्तर विधि और ह्यूरिस्टिक विधि भी इसको बोल सकते हैं। तो ये थी आपकी खंडान्वय विधि, मोस्ट इंपोर्टेंट है और पद्य शिक्षण की सबसे बेस्ट विधि जो है वो खंडान्वय विधि को माना जाता है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये विधि पसंद आई होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं गीत विधि, गीत नाट्य विधि। गीत विधि जो है ये प्राथमिक स्तर के लिए उपयोगी है। इस गीत विधि नाम से ही पता चल रहा है। गीत विधि में गा करके श्लोक को पढ़ाया जाता है, एक लय के साथ, एक सुर के साथ, एक ताल के साथ इसको पढ़ाया जाता है, जिससे बच्चा जो है ज़्यादा सुनने को सु, उसको ध्यान से सुनता है, समझता है। तो अध्यापक गीत के माध्यम से काव्य को पढ़ाता है। और गीत नाट्य क्यों बोलते हैं? क्योंकि गीत को पढ़ाते पढ़ाते कभी-कभी शिक्षक जो है गीत गाते गाते साथ में नाटक भी करता जाता है, यानी कि अभिनय भी साथ साथ में करता है, इसलिए इसको गीत नाट्य विधि भी कहा जाता है। यह संगीत तत्व की प्रधानता होती है, या जो है संगीत तत्व की क्या होती है, प्रधानता होती है। ठीक है दोस्तों, इसीलिए ये जो विधि है बच्चों को काफ़ी पसंद आती है और प्राथमिक स्तर के लिए इसको उपयोगी माना गया है। नेक्स्ट अपनी विधि है चौथी विधि, भाषा अनुवाद विधि या अर्थ बोधन विधि। इसमें क्या करता है अध्यापक, अध्यापक किसी श्लोक को पढ़ा करके अर्थ बताता है, यानी कि पहले तो शिक्षक एक श्लोक को पढ़ा देगा, चाहे वो किसी भी विधि से पढ़ाए, ठीक है, उसके बाद में उसका अर्थ बताता है। ठीक है, यह अमनोवैज्ञानिक विधि है, छात्र इसमें निष्क्रिय रहते हैं, रसानुभूति होती नहीं है। पद्य में आए कठिन शब्दों का मातृभाषा में इसमें अनुवाद होता है। इसमें होता क्या, जैसे अपने को शिक्षक अंग्रेजी लगभग अब, अब अपने सभी स्कूलों में एक तरीके से ही पढ़ाई जाती है। एक लाइन पढ़ दी किसी ने, पूरा एक पैराग्राफ पढ़ के उसका हिंदी अर्थ बता देता है, तो कोई एक एक लाइन का हिंदी अर्थ बताता चलता है अपने को और अपन सुनते रहते हैं, कुछ भी नहीं करते, कुछ बच्चे सो भी जाते हैं। तो ये बिल्कुल नीरस विधि होती है, इसमें बच्चा जो है बिल्कुल निष्क्रिय होता है और उसको भाषा आती नहीं है, इसलिए उसको रस भी नहीं आता किसी प्रकार का, ना कुछ स्टोरी ऐसी आ जाती है फिर इंग्लिश में, उन स्टोरीज में भी दम नहीं होता, तो बच्चा बिल्कुल भी आनंद नहीं ले पाता है उनको पढ़ने का। जैसे सीबीएसई की बुक्स में कुछ ऐसी ही प्रॉब्लम आती है जब अपन उनको पढ़ाते हैं, क्योंकि वो सारी की सारी फॉरेन की जो स्टोरीज़ हैं और उन स्टोरीज़ की वजह से जो है उनके नाम भी फॉरेन में जैसे नाम होते हैं वैसे होते हैं जो करेक्टर होते हैं उनमें, तो उनके नाम से बच्चे अपने आप को जोड़ नहीं पाते हैं और उनको वो नीरस लगने लगती है और वो ध्यान बिल्कुल नहीं देती, इसकी वजह से इंग्लिश उनकी और कमज़ोर हो जाती है। ठीक है दोस्तों, तो यही वजह थी कि राजस्थान बोर्ड को फिर से लेके आया गया था, लेकिन अब दोबारा से शायद कुछ सुधार करके सीबीएसई को पुनः लागू किया जा रहा है, तो उम्मीद करता हूँ इस बार इस तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी।
नेक्स्ट दोस्तों अपनी इसमें रसानुभूति नहीं होती, बिल्कुल भाग नहीं लेंगे तो बच्चे रसानुभूति भी नहीं होगी। टीका का अर्थ क्या होता है, व्याख्या होता है, ये थोड़ा सा ध्यान में रख लीजिएगा। और इसमें अध्यापक पहले श्लोक को पढ़ा देगा, उसके बाद उसका अर्थ जो है वो बताएगा। अमनोवैज्ञानिक विधि होगी। इसमें क्या होता है, जो कठिन शब्द होते हैं उनका अनुवाद जो है शिक्षक जरूर बता देता है मातृभाषा में किसको क्या बोला जाता है। नेक्स्ट अपनी व्याख्या विधि या परंपरागत विधि है उच्च स्तर हेतु उपयोगी है। श्लोक के एक एक पद की व्याख्या करते हुए, यानी कि पहले जैसे मान लीजिए श्लोक में दो लाइन है, तो पहले पहले लाइन में मान लीजिए दो पद हैं, टोटल चार पद हो गए, एक पद, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो पहला पद पढ़ा और उसका व्याख्या उसकी कर दी, ठीक है, करते हुए श्लोकार्थ बताना, श्लोक का अर्थ बता दिया, ठीक है। यहाँ शब्दार्थ की महत्व नहीं होता, व्याख्या विधि या परंपरागत विधि में शब्दार्थ को महत्व नहीं दिया जाता, यानी कि शब्द का जो एजिट अर्थ निकलता है उसको महत्व नहीं दिया जाता, बल्कि उस श्लोक के हिसाब से उस शब्द का क्या अर्थ निकाल रहा, निकल रहा है इस बात पर जो बल दिया जाता है, यानी कि यहाँ पे भावार्थ पर बल दिया जाता है, न कि शब्दार्थ पर। तो यहाँ पे शब्दार्थ पर बल नहीं दिया जाता, किस पर दिया जाता है, भावार्थ पर बल दिया जाता है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे इस बात को। नेक्स्ट अपना भाष्य विधि या जिसको अपन व्यास विधि भी बोलते हैं, ये भी उच्च स्तर हेतु उपयोगी है दोस्तों। इसमें क्या होता है, शिक्षक कथावाचक की तरह अनेक अवान्तर अंत कथाओं और प्रसंगों को बताते हुए श्लोकार्थ स्पष्ट करता है और छात्र इसमें भी क्या होते हैं, निष्क्रिय रहते हैं। बिल्कुल आपकी व्याख्या विधि की तरह ही होती है व्यास विधि भी। शिक्षक जो वो कथावाचक, एक कथावाचक जो होता है वो जिस प्रकार लय के साथ बोलता रहता है उसी प्रकार शिक्षक भी इसमें लय के साथ बोलता रहता है और अनेक अवान्तर अंत कथाओं और प्रसंगों को बताते हुए, यानी कि उसके साथ अन्य कथाओं को जोड़ते हुए, प्रसंगों को जोड़ते हुए, समझाते हुए व्याख्या करता रहता है, श्लोक का अर्थ बताता रहता है और छात्र इसमें भी जो वो निष्क्रिय रहते हैं, इसलिए इसमें भी रस रसानुभूति नहीं होती। साथ ही ये अमनोवैज्ञानिक विधि भी बोली जाएगी। भाई जिसमें छात्र निष्क्रिय रहेंगे वो अमनोवैज्ञानिक विधि ही रहेगी, क्योंकि शिक्षण जो वो छात्र केंद्रित ही होना चाहिए। नेक्स्ट अपना तुलना विधि। तुलना विधि जो है ये उच्च स्तर हेतु उपयोगी है। एक श्लोक से दूसरे श्लोक की तुलना करके इसमें शिक्षण करवाया जाता है। शिक्षक को साहित्यज्ञ व भाषाविद होना आवश्यक है। इसमें क्या होता है, आपकी तुलना विधि में एक श्लोक को पढ़ाने के लिए दूसरे श्लोक का सहारा लिया जाता है। यानी कि देखिए, कभी-कभी अपन पढ़ाते हैं और अपन लोकोक्ति और मुहावरों का सहारा लेते हैं किसी भी बात को अच्छे प्रकार से व्यक्त करने के लिए। उसी प्रकार से जो है इसमें एक श्लोक को समझाने के लिए दूसरे श्लोक का सहारा लिया जाता है, जिससे क्या होता है, और ये तभी हो सकता है जब शिक्षक साहित्य का अच्छा जानकार हो, भाषा का अच्छा जानकार हो, तभी वो ऐसा कर पाएगा। ठीक है, तो ये जो विधि है वो इस प्रकार से काम करती है। उम्मीद करता हूँ आप इसको भी समझ गए होंगे। नेक्स्ट अपनी विधि है टीका विधि। इसमें निरंतर व्याख्या, यथावत कहना, न्यू का न्यू टेकना, जैसे अपन मारवाड़ी में बोलते हैं न्यू का न्यू टेकना, यानी कि ऐसे का ऐसा बोल देना। निरंतर इसमें व्याख्या चलती रहती है, पढ़ा, व्याख्या कर दी, ऐसे का ऐसा बोल दिया, जो लिखा था वही बोल दिया, यह है आपकी टीका विधि। व्याकरणात्मक और भावात्मक ज्ञान इसमें दिया जाता है। साहित्य प्रसंग और मल्लीनाथ की टीकाएं जो है वो प्रसिद्ध है। साहित्य प्रसंग में मल्लीनाथ की टीकाएं प्रसिद्ध हैं। इसको थोड़ा सा आप ध्यान में देख लीजिएगा कि मल्लीनाथ की टीकाएं जो है वो साहित्य प्रसंग से संबंधित है। नेक्स्ट अपना और इस वीडियो की लास्ट विधि है और पद्य शिक्षण की भी लास्ट विधि है समीक्षा विधि। यह भी उच्च स्तर के लिए उपयोगी है। इसमें शिक्षक छात्र को कवि के जीवन दर्शन के साथ जोड़ता है, यानी कि कवियों के जीवन दर्शन, कवियों की जीवनी पढ़ाने, कवियों की जीवनी इस विधि के माध्यम से पढ़ाई जा सकती है। भाषा शैली, अलंकार, विचार, कल्पना, भाव आदि को विस्तार पूर्वक बताया जाता है। अन्य कवियों से तुलना भी इसमें की जाती है कि उस कवि का ये रस था, इन कवियों का ये वीर रस था, उनका ओज गुण था, या कोई सा भी हास्य रस था, सौंदर्य रस था, यहाँ पे ये जो कवि थे ये वीर रस के कवि थे। इस प्रकार से जो है तुलना करके भी बताई जाती है। कव, कविता की पृष्ठभूमि भी बताई जाती है कि कविता जो है वो किस प्रकार से लिखी गई, क्यों लिखी गई, उसके पीछे का कारण क्या है, कवि क्या सोचता है इसके बारे में और क्यों उसने ये कविता लिखी। तो पृष्ठभूमि भी बताई जाती है, सारी चीज़ें इसमें बताई जाती हैं। तो समीक्षा विधि जो एक प्रकार से कवियों के जीवन का दर्शन होती हैं। ठीक है, कवियों की पृष्ठभूमि बताने वाली विधि कौन सी विधि है? तो दोस्तों कवियों की पृष्ठभूमि बताने वाली विधि समीक्षा विधि है, क्योंकि यहाँ बोला गया इसमें शिक्षक छात्र को कवि के जीवन दर्शन के साथ जोड़ता है, यानी कि शिक्षक छात्र को कवि कैसे जिया, उसका जीवन दर्शन क्या था, किस प्रकार से वो कवि बना, क्यों बना, सारी चीज़ें और कवि कहना क्या चाहता है, वो सारी चीज़ें इसमें बताता है। समीक्षा विधि में सारी होती हैं। तो इस प्रकार से जो कवियों की पृष्ठभूमि बताने वाली अगर कोई विधि है तो वो आपकी होगी समीक्षा विधि। इस प्रकार दोस्तों पद्य शिक्षण की सभी विधियां संपन्न होती हैं और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो खंडान्वय विधि है, क्योंकि पद्य शिक्षण की श्रेष्ठ विधि मानी जाती है खंडान्वय विधि, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है। दंडान्वय भी अच्छी विधि है, लेकिन खंडान्वय जो विधि है वो पद्य शिक्षण की श्रेष्ठ विधि मानी जाती है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो में कहीं पर भी अपने विचार आपस में मिले हों तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।